गाइज आप सभी आपके मोबाइल में जितने भी ऐप है उनमें लॉक लगाते होंगे, लेकिन दोस्तों आप उसमें पासवर्ड लॉक लगाते हैं, पैटर्न लॉक लगाते हैं और जितने भी ऐप है उनमें सेम लॉक आपको लगाना होता है, यानी कि एक ही टाइप का आपको लॉक लगाना होता है। या तो आप पासवर्ड लॉक लगा सकते हैं, यानी कि आप पैटर्न लॉक, पिन लॉक आप वहाँ पे सेट कर सकते हैं और एक ही टाइप का कर सकते हैं। जैसे कि आपने व्हाट्सअप पे लॉक लगाया, यानी कि आपने न्यूमेरिक लॉक लगाया वन टू थ्री फोर, ये आपने व्हाट्सअप पे लगा दिया, तो और जितने भी ऐप है उनमें भी आप one two three four app ही लगा सकते हैं। लेकिन आज मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूं जिसमें आप जैसे व्हाट्सअप पे एक दो तीन चार लॉक लगाएंगे न्यूमेरिक लॉक, तो वहां पे आप फेसबुक पर आप वहां पे अदर लॉक लगा सकते हैं, यानी कि आप तीन चार पाँच छः या एक एक एक, तो इस टाइप से आप हर ऐप में अलग-अलग लॉक लगा सकते हैं। वहाँ पे आप पैटर्न लॉक भी लगा सकते हैं, वहाँ पे पिन लॉक भी आप सेट कर सकते हैं। अब ये कैसे कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप ध्यान से देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि जो जितने भी ऐप है मोबाइल में उन सारे ऐप में अलग-अलग टाइप के यानी डिफरेंट लॉक कैसे सेट कर सकते हैं, कैसे लगा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करके कमेंट बॉक्स में आप कोई भी प्रॉब्लम लिख दीजिएगा। यदि आपके मोबाइल में ये ट्रिक काम नहीं करती है तो वो भी बताइएगा, मोबाइल का नेम लिख दीजिएगा, जो भी प्रॉब्लम है वो शेयर कर दीजिएगा। लेकिन दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि दोस्तों जब कभी भी मैं कोई सॉल्यूशन बताऊंगा आपको, आपके कमेंट्स का रिप्लाई करूंगा, तो वो मैं वीडियो बना करके भी रिप्लाई कर सकता हूं। तो आप ये काम जरूर कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों करते हैं video स्टार्ट।
तो गाइज आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आप देखेंगे इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है मोबाइल में। अब आपको फेसबुक व्हाट्सअप पे अलग लॉक लगाना है, यहाँ पे आप फेसबुक पर अलग लॉक लगाना चाहते हैं। अभी आप देखेंगे व्हाट्सअप पे मैं क्लिक करूँगा, यहाँ पे लॉक लगा हुआ नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं फेसबुक पे क्लिक करूँगा तो फेसबुक पे भी अलग लॉक मिलेगा। यहाँ पे ईमेल पे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे भी लॉक लगा हुआ नहीं है। लेकिन दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे आप अलग-अलग लॉक कैसे लगा सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, तो आपको प्ले स्टोर पे जाना है, एक ऐप इंस्टॉल करना होता है। ऐप का नाम है यहाँ पे ऐप लॉक फिंगरप्रिंट, ये आप सर्च कीजिएगा। सर्च करने के बाद में ये आएगा ऐप लॉक फिंगरप्रिंट, इस पर क्लिक कीजिएगा, इस ऐप को आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। यहाँ पे आप देखेंगे एस पी सॉफ्ट ये लिखा हुआ मिलेगा, यानी कि यहाँ पे जो ऑनर है यानी कंपनी है उसका नेम आपको यहाँ पे दिखेगा एस पी सॉफ्ट। तो इसको आप पढ़ लीजिएगा और इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा। यहाँ पे डाउनलोडिंग देखेंगे आप तो यहाँ पे 50 मिलियन डाउनलोडिंग है, 4.2 स्टार रेटिंग है, 914 के रिव्यूज है। तो आप चेक करके इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा।
हम ओपन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे ओपन पे क्लिक करने के बाद में आपको अलाउ पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको क्रिएट ए मास्टर पिन ये आपको यहाँ पे सेट करना है, तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ एक दो तीन चार, मैंने ये सेट कर लिया और यहाँ पे इस पर क्लिक कर दूंगा। Enter the pin again to confirm it, तो हम वापस से ये डाल देंगे एक दो तीन चार, फिर मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपने देख लिया ऐप लॉक आपको दिखाई दे रहा है, तो हम क्या करेंगे, सेटिंग में यहाँ पे क्लिक करेंगे। सेटिंग में क्लिक किया। अब यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करने के बाद में आपको मल्टीपल पासवर्ड का ऑप्शन दिख रहा है, हम इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक क्लिक किया। अब यहाँ पे आपको प्लस का आइकन दिख रहा है, हम इस पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको कौन सा पिन लगाना है वो आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे पासवर्ड लगाना चाहूँगा, पासवर्ड मैं लगाऊंगा तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्रिएट ए पिन। तो मैं यहाँ पे जैसे कि एक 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 ये पिन मैं यहाँ पे सेट कर देता हूँ और ओके पे क्लिक कर देता हूँ। फिर यहाँ पे एंटर पिन, तो वापस से एक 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 ये मैंने डाल दिया और यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर दिया। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे आप देखेंगे इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ लिखा हुआ न्यू पासवर्ड, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे एक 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 ये यहाँ पे डाल देंगे और यहाँ पे बैक में आ जाएंगे। यहाँ पे अब आप देखेंगे दोस्तों लॉक्ड ऐप्स ये दिखा ये दे रहा है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आप देखेंगे आपको प्लस का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देंगे। आपके मोबाइल में जितने भी ऐप होंगे वो आपको दिखाई देंगे। तो मैं यहाँ पे जैसे कि व्हाट्सअप पे लॉक लगा लेता हूँ, मैंने यहाँ पे व्हाट्सअप पे लॉक लगा दिया, प्लस के आइकन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे ये लॉक लग गया है दोस्तों, आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे व्हाट्सअप पे लॉक लग चुका है। अब हम क्या करेंगे, व्हाट्सअप पे लॉक लग गया तो अब हम बैक में आ जाएंगे। बैक में आ गए, बैक में आने के बाद में अब हम वापस से आएंगे, वापस बैक में आ गए। तो यहाँ पे एक ऐप में तो आपने लॉक लगा दिया, अब हम दूसरे ऐप में लगाना चाहेंगे तो वापस हम क्या करेंगे, यहाँ पे मल्टीपल पासवर्ड पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में अब व्हाट्सअप पे यहाँ पे लॉक लगा हुआ है, हम प्लस के आइकन पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे वापस से हम पासवर्ड पे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे आ, हम आ, अब जैसे कि टू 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 इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे इस पर क्लिक कर देंगे। फिर हम again two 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 पे क्लिक कर देंगे, यानी कि आप कोई भी पासवर्ड सेट कर सकते हैं और यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, इस पर क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे आप यहाँ पे पासवर्ड भूल जाते हैं तो यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं टू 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 टू। ठीक है, अब यहाँ पे हम लॉक्ड ऐप्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे फिर हम इस पे प्लस के आइकन पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे हमने व्हाट्सअप पे लॉक लगाया था, अब हम यूट्यूब पे लॉक लगा देते हैं। इस पे लॉक लगा दूंगा और यहाँ पे प्लस पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे यूट्यूब पे लॉक लग चुका है। तो अलग अलग पासवर्ड सेट कर सकते हैं, यहाँ पे पैटर्न भी सेट कर सकते हैं आप। यदि यहाँ पे काउंट यानी कि आप न्यूमेरिक पासवर्ड सेट नहीं करना चाहते तो। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, अब हम बैक में आ जाते हैं और यहाँ पे चेक कर लेते हैं। तो हम बैक में आएंगे, व्हाट्सअप पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देखेंगे जो पासवर्ड हमने सेट किया था वन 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 वन, तो यहाँ पे ये ओपन हो जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे ये ओपन हो गया दोस्तों।
अब हम क्या करेंगे, अब पास यहाँ पे व्हाट्सअप के अलावा हमने यूट्यूब पर लॉक लगाया था, तो हम यूट्यूब पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया तो यूट्यूब पर आप देखेंगे आपको इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा और टू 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 जो हमने सेट किया था वो डाल देंगे तो इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग-अलग यहाँ पे पासवर्ड आप सेट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। video में किसी भी प्रकार की गलती के लिए क्षमा करें। धन्यवाद।